देश सेन निरक्षर्ता का साया हमेशा के लिए हट जाए यही तो उदेश्य है राश्ट्रिय साक्षर्ता मिशन का पर इस उदेश्य को आगे कैसे बढ़ाया जा रहा है सबसे पहले किसी भी जगे साक्षर्ता अभियान शुरू करने से पहले होती है प्लानिंग बहुत सोच विचार कर फैसला किया जाता है कि कौन से जिले में किस वग साक्षर्ता अभियान शुरू किया जाए कैसे किया जाता है यह फैसला राजसर का ये कोशिश करते है कि हर जिले में जो की पिछड़े हुए हैं उनमें ये कारिकरम प्रारम किया जाए इसके लिए वो समय समय पर एक कारिकरम या ओरिंटेशन प्रोग्राम रखते हैं जिसमें की जिलों से अपिक्षा की जाती है कि वो अपने जिले की इस्तिती का अध्यन करें और साक्षाता अभिहान के लिए कारिक्रम त्यार करें इसके पर शाद जिला इस्तर पर जो जिला अधिकारी हैं और समाज के जिले में जो भी अन्महत्वपूर्ण व्यक्ति हैं जारी करने के लिए चालोग करने के लिए क्या कारिकरम क्या परजग्तियार किया जाए इसके लिए शुरूर शुरू में यह बहुत अवश्चक होता है कि जिले में कॉर टीम डवलप की जाए और वो कोर ग्रूप इस कारिक्रम को आगे ब्लॉक स्थर पर ग्राम स्थर पर सब लोगों से परामश करने के लिए कन्वेंशन्स ग्राम सभा मीटिंग या ब्लॉक स्थर की सभाएं करते हैं और इसके परशात में वहे ये निदाहित करते हैं कि हमारा मुक्स रूप से कितना बड़ा समस्या है, कितने लोगों की हमें आवाशकता पड़ेगी और इसमें किस तरह से हम लोगों को प्रेरित करेंगे इसी तरह अच्छी प्लानिंग के बाद शुरू हुआ था साक्षरता अभियान काला हांडी में काला हांडी नाम आते ही चित्र उभरता है भूग से मर रहे लोगों का, रोजगार की तलाश में पलायन करते इंसानों का, बारिश की अभाव में बंजर में तब्दील होती जमीन का, दुखत है ऐसी वास्तविक दाएं, पर सच्चाई भी है जिससे मून नहीं मोडा जा सकता देश का सबसे पिछड़ा राज्य उडिसा और उडिसा का सबसे पिछड़ा जिला काला हांडी सारी कहानी खुद पर खुद बयान कर देती है, ये चलती फिरती तस्वीरे, और उस पर से ये आवास कैसी, कौन है ये, क्या कहने की कोशिश कर रहा है, चेहरे में छुपे सन्नाटे को क्यों भेदना चाह रहा है, क्यों एक अकेले कलाकार के गीच से लोग अपनी पिड़ाओं को भुला कर जूम रहे हैं, वजे क्या है कि इनमें मधुर्शी का आलम चाया हुआ है, शायद इनके कानों में वो मधुर संगीत गुंज रहा है, जो इने लगातार एहसास दिला रहा है, कि घबराओं मत, तुमारे सारे दुखों की दवाई मेरे पास है, इस कारण मेरी बात ध्यान से सुनते जाओ, पढ़ोगी लिखोगे नहीं, तो होश्यारी नहीं आएगी, होश्यार बनोगे, तो रोजी रोटी मिलेगी। में आने के लिए। में जहांके लोगों में भूग से लड़ना एक नियती बन चुका है। ऐसे मुश्किल हालात में, जब पांच साल पहले जिले में साक्षर्ता आंदोलन की मुहिम चलाने की सोची गई, तो शुरुवाती प्रतिक्रिया निराश करने वाली थी। और देश के नौनी हालों के हाल तो पूछिये ही मत, खाने को अन के दाने नहीं, धकने को तन पर कपड़ा नहीं, तो भला स्कूल जाना कैसे सुझेगा ही नहीं। थोड़ा अटपटा जरूर लगा, भूक से लड़ रहे लोगों के बीच साक्षर्ता की जोती जलाने में, पर इसकी सिवाए कोई चारा भी तो नहीं था। भूक मरी से लड़ना है, गरीबी को मार भगाना है, तो जरूरी था लोगों को जागरूप करना, ताकि फायदा उठा सके विविकास के कारिक्रमों का, जान सके देश के नागरिक के रूप में मिले अधिकारों को। इस सिलसिले में सबसे पहला काम जो किया गया, तो ये था कि घर घर जाकर पहचान की गई कि अमुक घर में कितने लोग अनपढ़ हैं, वो भी केवल 9 से 45 आयूवर के लोगों का ही। निरक्षरों की तादात काफी बड़ी थी, करीब 8 लाग लोग निरक्षर थे, पुरुषों में साक्षरता की दर जहां 38 प्रतिशत के लगभग थी, वहीं महिलाओं में ये दर 12 प्रतिशत के आसपास थी। फिर काम किया गया पढ़ने लिखने का माहौल बनाने का, ताकि लोगों में उत्सा जगे, अक्षरों के जादुई वर्ण माला के प्रतिख, दिवारों पर नारे लिखे गए, जुलूस की शकल में लोगों का कारवां गाउं गाउं घूमा, संदेश था साक्षर काला हांड की सुन्दर काला हांडी, जिले के आला अफसर से लेकर छोटे मोटे अधिकारे भी गाउं गाउं गए और जनसभाएं की, साथ में ये भी बताया गया कि अगर लोग पढ़ेंगे लिखेंगे, तभी सरकारी योजनाओं का बेहतर लाब उठा पाएंगे, अब वापिस तो दिख रहा है ना ये द्रश्य, एक तरफ महिलाएं बैठ कर किताबे पढ़ रही हैं, तो दूसरी तरफ बेशक महिलाएं ओट में खड़ी हैं, पर इनकी आखी देख रही हैं साक्षरता कक्षा के नजारे को, काम नजारे से तो चलने वाला नहीं है, न चलने वाला है न मोटर पहचा लेते हैं, अकेले यात्रा कर लेते हैं, दिक्कत नहीं होती, बच्चों को भी पढ़ाते हैं, अच्छे बुरे का पता चल जाता है केले के पौदे लगाएं, बारा सो से तेरा सो की हर हपते आमदनी हो रही है इन बे जुबानों को जुबान देने का काम, जिन योदाओं ने किया, जरा उनकी बात भी सुन ले हम उन लोगों को कुछ बताना नहीं पड़ता, उन लोग अपनी खुद ही सुद समझते हैं, टाइम पढ़ने पर कुछ जाकर खरिद के ला सकते हैं इसे की कोट कच्री जो भी सकते हैं, इसी तरह उन लोग जाकर कुछ समझा भुजाकर अपनी आप ही खुद करते हैं हम गाँ जाकर लोगों मुट्सा पैदा करते हैं, हम चाहते हैं कि साक्रता अवियान से ज्यादा ज्यादा लोगों को फाइदा हो अब अस्ते अस्ते, यह मों नहीं पोड़ बार लगे आगरों प्रकास पुर्चो वाकई में, जिले में चल रहे साक्षर्ता अभियान से लोगों में एक नया आत्म विश्वास आया है, अपनी समस्याओं से जूजने का तभी तो बगेर किसी सरकारी मदद के, लोगों ने आपस में मिल जूल कर साक्षर्ता सेतु का निर्मार करवाया है खेतों में कीट नाशक दवायां डालते हैं, अख़वार पढ़ती हैं महिलाएं ताकि देश दुनिया की ख़बर लग सके, अपना व्यवसाई भी करती हैं पैरों पर खड़ा होने के लिए They also train on different skills, they are performing how to prepare chandwa, how to prepare these handkerchiefs, how to prepare bamboo works, all these things is not small things. Now they are learning how to save money, there are about more than 1000 self-help groups who are collecting money daily and saving much money, about five lakhs of money is now saved. लगता है ना अब आपको भी एक नई तस्वीर उभर कर सामने आ रही है, नई पहचान बन रही है, चारों तरफ फैल रही है साक्षर होते काला हांडी की जग मगाती रोश्नी. किसी भी अभियान की सफलता के लिए जरूरी बात होती है कि लोगों को कैसे पढ़ाया जा रहा है, यहां पर महत्वपुन भूमिका निभाती है ये किताबें, जो साक्षरता केंद्रों में प्राइमर्स के नाम से चानी जाती हैं. एक प्राइमर तयार करते वक्त किन बातों क ख्याल रखना पड़ता है. उसमें अपने को नहीं परिलक्षित कर पाएंगे, तब तक वो उसकी तरफ आकरशित नहीं होगे. इसलिए विशय के सासाथ हम लोग उसमें जो चित्र बनाते हैं, कबर पेज़ पर और कंटेंट्स के सासाथ, पाठों में जो चित्र बनाते हैं, वो भी उनकी कल्चरल बैक इसमें कुछ भी नहीं है. तो उनका कल्चर, उनकी जरूरत, उनकी काम, उनके पशु, खेती, बाड़ी, सब बातों को ध्यान में रख करके, रिजिनल कंटेंट्स को हम लोग उसमें समाहिद करते हैं. अब चलते हैं मध्य प्रदेश के आधुनिक शहर कहे जाने वाले इन दौर में, और परिचित कराते हैं, जिले में चल रहे साक्षर्ता अभियान से, पुराने जमाने का राजा रजवानों का शहर आज जनता के नगर में तबदील हो चुका है, लेकिन इतने बदलाओं के भावजूद इसने अपनी इस खास पहचान को आज तक संजोई रखा है, जिसका एक प्रमाण है प्रदेश के दूसरे एक शेत्रों के मुकाबले यहां की साक्षर्ता दर अधिक होना, लगबग 60-60 प्रतिशत के आसपास, सो अभियान में दिक्कते भी कमाई और आई भी त को कुछ दूसरी तरह की. अभियान को सुव्यवस्थित तरीके से चलाने के लिए जिला अधिकारी की अध्यक्षता में एक समिती का गठन किया गया, नाम दिया गया जिला साक्षर्ता समिती इंदौर, इसी तरह की समितियों का गठन प्रखंड और ग्रामस्तर पर भी किया गया, दूसरे चरण में जोर दिया गया पढ़ने लिखने का वातावरन बनाने पर क्योंकि इसी पर सारे कारेक्रम की सफलता निर्भर करती है। गली, कूचे, हर जगा साक्षर्ता के बोल ढोल मंजीरे के साथ खूंजने लगे। गाने सुनने के बहाने ही सही लोग जुटने लगे और जानने लगे पढ़ाई लिखाई से होने वाले फायदों के बारे में। मतलब यही था कि पूरे महौल को आनंद में बना दिया लगातार बनी रहे साक्षर्ता में। लोग संपर्क अभियान के तहट मदद ली गई युवा शक्ति की स्कूल में पढ़ने वाली चात्राएं जन जागरिती के लिए खुदी निरक्षरों के घरगर गई एक सपना लेकर। मैं यह दिखना चाती हूँ कि वो अपने पेरों पे खड़े हो जाएं, कुछ कर सके, इस स्टैंडर्ड अफ लिविंग से थोड़ा बढ़ जाएं। यूँकि इस साक्षर्ता इस एजुकेशन से उन्हें कुछ ना कुछ तो मिलेगा, आजकर इसनी साही प्रॉब्लम्स से तो साही साक्षर होने से सारी ये प्रॉब्लम्स दूर हो। जितना मुझ में है साक्षर्ता, जितनी मैं पढ़ चुकी हूँ, मैं उतना ही होने पढ़ाना चाहती हूँ। ये तो बात की बात है कि इनका सपना पूरा हो पाता है या नहीं, मगर कहते हैं ना कि आगाज अगर अच्छा हो तो अंजाम भी अच्छा ही होगा। कम से कम इन छात्राओं का स्कूली घेरों से निकल कर जुकी जोपडियों में जाना और ग्रामेणों को अक्षर रूपी मंत्र देना ही एक बड़ी बात है। वालने संस प्राओं में अच्छा ही बात्राओं का रूपी में थाओं किया और रोल्सक्षा का खिरूंग अच्छा में आपाज चाहिशी से निकल रूपादी उपनीटिज टेश्ट को रेंगात्र स्कूली जाबूंग जात्वाप सर्णीं अच्छा आर बातिज एक्छार इसा नहीं है कि जिला साक्षर्टा समित्य की पता का सिर्फ शहर और गाओं में ही लहराई बलकि इसका असर उन जगहों पर भी पड़ा जहां एक आम आदमी जाने की कलपना तक नहीं कर सकता हम बात कर रहे हैं इन दोर केंगरिय जेल में चल रहे साक्षर्टा भियान की यह भी संभव कर दिखलाया कम से कम सजा काट रहे कैदियों की जुबान से निकले बोल तो यही कहते हैं हर करम अपना गरेंगे ऐ वतन तेरे दिये तियाए जाविने आज यह जेल में ही साबुन बनाते हैं कलीचे तयार करते हैं इसके अलावा इन्हें सबसे बड़ा फाइदा यह हुआ कि आज यह अपने हाथों का इस्तेमाल गुना करने की बजाए बढ़ने लिखने वा हुनर सीखने में कर रहे हैं और आज जो यह हुनर सीख रहे हैं उसका असल फाइदा तब नजर आएगा जब इनके कदम जेल की कोटरी से बाहर पढ़ेंगे और यह बजाए गुनाहों के दलतल में फसने के अच्छी जिन्दगी व्यतीत कर सकेंगे देखा देखी महिला कैदी भी कहां पीछे रहने वाली थी यह भी जमीन पर बैटकर अकुर ग्यान हासिल करने लगी हात पटाने लगी इनकी अरचना नाम की स्वैम सेविका आम तोर पर कम्जोर समझी जाने वाली लड़की के मित्थक को भी अरचना ने तोड़ा है आखे क्यों ये बिना किसी लाप के वो भी जेल में महिलाओं का हाथ पकड़ कर अक्षनों के जरिये ही सही बाहरी दुनिया में ले जाना चाती है जिन महिला कैदियों को पढ़ने लिखने का मौका मिला आज उनके चेहरे पर एक विश्वास से भरा खुशी का आलम है जिसकी सच्चाई बयान करते हैं ये चंद अलफाज बड़े बुड़ों के साथ साथ दन्ने मुन्ने बच्चों को भी स्कूली शिक्षा दिलाने पर ध्यान केंद्रित किया गया ताकि भविश्य में निरक्षनों की जमात पैदाना हो सके खास तोर से इसके लिए स्कूल चलो अभियान चलाया गया पढ़ाने के पुराने धांचे में सुधार कर उसे मनुरंजग बनाया गया जिससे की बच्चों का शिक्षा के प्रती उत्साव लगाओ बरकरार रहे तीन साल तक जिले में चले साक्षर्ठा अभियान का नतीज़ा ये हुआ कि यहां के 15 से 35 आईउ वर्च के अंतरगर आनेवाले ज़्यातर लोग अक्षर गयान पा गए लेकिन साक्षर्ठा अभियान का मकसद केवल सदियोंसे अक्षर गयान से बन्चित लोगों को कह खह गह बतलाने तक ही सीमित नहीं था बलकि लोगों की आर्थिक वा सामाजिक स्थिती में सुधार करना भी था कारण कि लोग आत्म निर्भर हो सकें कल किसी दूसरे के मोहताज न रहे साक्षरता कारेक्रम में निरंतरता बनी रहे और जो लोग किसी कारणवर्ष साक्षरता कक्षा में आना छोड़ चुके हैं उन्हें फिर से अभियान के साथ जोड़ने के लिए दो साल पहले इंदौर में उत्तर साक्षरता कारेक्रम की शुरुआत की गई नए नए अनुठे तरीके अपनाए गए जगा जगा जन्विकास केंद्र खोले गए जहां पर नफ साक्षरों के लिए अकपार, मरोरंजन और खेल कूद की सामगरी मौजूद होती इससे उनका दिल भी लगा रहता इन दोर में चले साक्षरता अभियान की महत्वपूर्ण उपलबदी ये रही कि महिलाओं ने अभियान में बढ़ चड़ कर हिस्सा लिया कुल लक्षे समू की 90,000 में से करीब 74,000 महिलाओं ने साक्षर होने का गौरव हासिल किया है जब महिलाओं आगे आई तो स्वभाविक था कि जादा फाइदा इने ही मिलता यही वज़ा रही कि महिलाओं के आत्म निर्भर बनाने पर भी खासा जोर दिया गया सिलाई कड़ाई का केंदर खोला गया जहां पर महिलाओं पढ़ने के साथ साथ सिलाई कड़ाई भी सीखती केंदर में ही महिलाओं छोटी मोटी बचत करके पैसे भी बचाती है जितना कहीं तो नजर आती। क्योंकि मैं बाहर निकली ना जब पढ़ने के लिए तो मुझे उन लोगों ने इतनी बोलने की हिम्मत और ताकत दे री कि अपन अपनी सक्ति से मतलब आदमी का मुकाबला कर सकते। अभी बले ही देर है वगर आदी रात तो धल चुकी है और बस पात्र की लालिमा जाने वाली ही है। कई बार सवाल उतता है कि क्या अभियान शुरू करने के बाद उस पर से ध्यान कम हो जाता है। अभियान ठीक चल रहा है कि नहीं? इसे देखने के लिए की जाती है मॉनिटरिंग। राश्तिय साक्षटा मिशिन द्वारा जिन जिलों में साक्षटा भियान प्राराम किया जाता है। उन सभी से इस बात पर बहुत जोड दिया जाता है कि मॉनिटरिंग का एक अच्छा सिस्टम वो अपने हाँ अपनाए। और मॉनिटरिंग में मुक्त है उद्वे ये नहीं है कि आँकड़े एकत्रित करना है या कोई लक्ष प्राप्त करना है जिसके लिए जो हमने रेंतर एक फील्ड से इंफर्मेशन सूचना एकत्रित करने का है। मॉनिटरिंग का जो मुक्योदेश राश्ति साक्षता में शुनदवार ने धारित किया है वह यह कि क्योंकि ये सभी साक्षता अभ्यान एक समयभद कारकरम हैं तो कारकरम को अभ्यान को किस प्रकार से फैसिलिटेट किया जाए जिससे वह सुचारू रूप से पूरा अप पाफन का कारकरम ये सभी कारकरम अपने समय पर पूरे हो और इन में आने वाली समस्याओ का समय रहते हुए उपाए किया जाए जिससे कि ये कारकरम अपने निश्ची दवदी में पूरा हो सके इसके लिए राश्टी सक्षिता मिशन ने अब एक नई प्रक्रिया अपनाई है पहले त्रू शूरू में राश्टी सक्षिता मिशन बारा सीधे सभी जिलों की मानिटरिंग किया जाता था अब जो है एक विकंद्री करत प्रक्रिया अपनाई है जिसमें कि हम लोगों ने जो राजिस्टर पर प्रोस्रिक्षन इदेशाले हैं उनको उनका काफी सही होग लिया है हर प्रोस्रिक्षन इदेशाले को यह उत्तरदाइट तो दिया गया है कि वो अपने राज में पितिक जिले में जहां पर सक्षिता भियान चल रहा है उनसे एक निश्चित प्रफॉर्मा के अंदर इन्फॉर्मेशन सुचना हर जिले से कत्रित करें पड़ो लिखोजी आ आ इए का खागा पड़ो लिखोजी